दोस्ती की परक एक बार की बात है एक बकरी थी वो बहुत खुशी-खुशी अपने गाउ में रहती थी वो बहुत मिलनसार थी बहुत सारी बकरिया उसकी सहेलिया थी उसकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी वो सभी से बात कर लेती थी और सभी को अपना दोस्त मान लेती थी सभी कुछ अच्छा चर रहा था लेकिन एक बार वो बकरी बीमार पड़ी और इस कारण वह धीरे-धीरे कमजोर होने लगी इसलिए अब वो पूरा-पूरा दिन घर पर ही बिताने लेगी बकरी ने जो खाना पहले से अपने लिए जमा करके रखा था अब वो भी खत्म होते जा रहा था एक दिन उसकी कुछ बकरी सहेलिया उसका हाल-चाल पूछने उसके पास आई तब ये बकरी बड़ी खुश हुई इसने सोचा कि अपनी सहेलियों से कुछ और दिनों के लिए वह खाना मंगवा लेगी लेकिन वे बकरीया तो उससे मिलने के लिए अंदर आने से पहले ही उसके घर के बाहर रुप गई और उसके आंगन में रखा उसका खाना घासपूस खाने लगी ये देखकर अब इस बकरी को बहुत बुरा लगा और समझ में आ गया कि उसने अपने जीवन में क्या गलती की अब वो सोचने लगी की काश हर किसी को अपने जीवन का हिस्सा वदोस्त बनाने से पहले उसने उन्हें थोड़ा परख लिया होता है तो अब इस बीमारी में उसकी मदद के लिए कोई तो होता